हेई गाईज मेरे नाम है अकाश शिंग और आप लोग का फिट से स्वागत है ये 3 विदस में तो गाईज सबसे पहले मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले थैंक्यू सो मच बोलना चाहूँगा क्योंकि आप लोग parti अभी तक मेरी चैनल को प्यार दिया है इसना और जितनी स्पीड से ये Facebook advertisement की तो मैं उससे पहले यह सब वीडियो बनाने लग जाता बट कोई नहीं दे रहा है दुरस्ता है अब आपके लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ और आज की जो वीडियो मैं बना रहा हूँ वो है Facebook pixel के ओपर क्योंकि मेरे को बहुत जादा questions आयें लोग के side से कि भाई Facebook pixel क्या है Facebook pixel को install कैसे करते है Facebook pixel का क्या use है Facebook में तो guys यह सारे questions मैं आपके इस वीडियो में clear कर दूँगा तो please इस वीडियो को end तक देखिए और मैं आपको एक चीज बताना जोँगा कि आपके प्यार के विज़े से ही मेरे को आज इतना motivation मिली है कि मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ वरना मैंने सोचा नहीं था अभी मैं एक महने से को वीडियो नहीं बना रहा था तो आज आपके लिए एक वीडियो लेका है मैं भडिया से आपको समझाओंगा बिल्कुल डीटेल में और ऐसी वीडियो आपको अभी तक कहीं पे भी Facebook पे या YouTube पे आपको देखने के लिए मिलेगी Facebook से रिलेटेट पिक्सल से रिलेटेट क्योंकि बहुत सारी वीडियो से ह आपको यह नहीं बता रहा है क्योंकि मैंने बहुत सारी वीडियो चेक करी है और मेरे को पता है कि कोई भी सारी चीज़ आपको नहीं बता है पर इस वीडियो में आपको मैं A to Z पिक्सल से रिलेटेट सारी चीज़ बताऊंगा तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पह है कि जब आपका पिक्सल वेबसाइट पे इंस्टाल हो रखा होगा तो गाइस लोग पूछते हैं कि भाई Facebook Pixel का काम क्या है Facebook Pixel क्यों इंस्टाल करना जाए तो Facebook Pixel आप सिर्फ Conversion Campaign लोग बोलते है कि Conversion Campaign के लिए Facebook इंस्टाल करने के बाद आप भले आप Conversion Campaign नहीं चला रहे हैं बट तब भी आप इसका यूस ले सकते हैं और चीज़े चेक करने के लिए अपनी वेबसाइट की विज़े चेक करने के लिए वेबसाइट के यूरल देख सकते हैं कि कहां पे लोग जा रहे हैं भले आप Conversion Campaign नहीं चला रहे हैं भले आप नॉर्मल वेबसाइट विज़े चला रहे हैं तो आपको मैं बताना चाहँगा कि सबसे पहले कि Facebook Pixel होता क्या करता क्या मतला Facebook Pixel का काम है कि यह आपकी जो एक्टि बता रहे हैं नंबर भी आप राइट इन साइड में नंबर देखेंगे तो आपको नंबर दिखा रहे हैं कितने नंबर हैं और यहां पर आपको यह वेबसाइट के नाम बता रहा है कि क्या URL के नाम तो यह सब चीज़े आपको Facebook Pixel से तो इसका काम बिलकु सेम Google Analytics की तरह है Google Analytics बहुत ज्यादा एडवांस रेवल पर होता है वो आपको और ज्यादा डीप इंफोमिशन देता है Facebook Pixel आपको कैमपेंग के लिए मतलब जो भी नीड़ीड चीज़े होती है वो आपको बताता है तो यह इसका काम है जैसे कि आपको सेल अपनी अपनी ट्रैक करनी है कि कितनी स करा है तो यह सारी चीज़ आप इससे चेक कर सकते हैं बस आपको यह डीटेल बताता है कि visitor की क्या activity हो रही है आपके page पे अब इसको install कैसे करें जब भी आप Facebook Pixel आगर आपकी website पे कभी install नहीं हो रखा है या आपके ad account पे Facebook Pixel कभी activate नहीं हुआ है तो आपकी screen जो है Facebook Pixel जब आपको पहले अपने ad account पर जाना है ad manager पर वहाँ पर आप जब setting में क्लिक करेंगे तो Facebook Pixel पर आपको यहां नहीं दिखे pixel तो आप all tools पर क्लिक करके यहां ढूंड सकते है pixel को जैसे यहां दिख रहा है आपको assets में तो उसके बाद आप जब जब जाएंगे पहली बार आप पे इससे generate नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक ad account से आप एक ही pixel add कर सकते हैं और एक ही pixel generate कर सकते हैं तो आप जब जाएंगे अपने pixel पर तो आप वो create pixel का option देगा तो आप उस पर click करेंगे तो वह आपको बूचे का नाम बनाने के लिए pixel का आप नाम बना देंगे और guys मैं आपको यह सारे url जो भी आपको instruction वाले url है policies के वह सारे मैं आपको description में दे दूँगा तो आप खुद भी जाके check कर सकते हैं तो guys आपको नाम लिखना होगा जैसे कि आपकी जैसे मेरा है कास्षिंग तो मैंने कास्षिंग pixel लिख दिया कुछ भी आप रख सकते हैं उसके बाद आपने उसको create pixel पर click कर दिया जैसे next पर click कर दिया तो उसके बाद वो आपसे तीन चीजे बदल तीन उसमें options होते हैं वो जो पिक्सल की कोडिंग होती है वो आपको add नी करनी पड़ती manually आपका जो pixel ID है वो आपने add कर दी और उसी के बाद आपका मतलब काम हो गया आपको और कुछ करने की जूरती नहीं जैसे कि उसमें आती है आपकी Shopify वेबसाइट आती है और आपकी जैसे कि आप यहां देख सक जैसे कि मैं आपको Shopify का बताऊं तो Shopify में जब आप जाएंगे तो आपको online store पे जाके preference पे क्लिक करेंगे तो वहां पे पहले से उनने Facebook ID के लिए आपको जगा दे रखा है Facebook Pixel के लिए जहां पे आपको Facebook ID डालने पिक्सल की और वहां पे बस आपके पूरी website से वो link हो गया आप आपको कुछ भी करने की जड़तनी है ना आपको add जो भी आपके event codes होते हैं जो आपको add to card के लिए link करने या आपको पर्चेस के लिए जो event codes है वो link करने होते हैं वो आपको इन websites पे बिल्कुल नहीं करने हैं आपको सिर्फ एक pixel ID add कर देनी है और उसके बाद आपका काम खत number डाल दिया हमाँ जाके pixel का तो आपका पूरी website लिंक हो गया क्योंकि WordPress ने अपनी साइट से कोई tag management नहीं दे रखा है आपको खुदी manually आपको plug-in install करना पड़ता है तो जब आप manually पे click करेंगे तो वो आपको कुछ codes देगा जो main code होगा वो आपका ऐसा लगेगा और यह है main code और मैं यहाँ पर इसको copy नहीं कर सकता हूँ तो यही main code है जो आपको अपनी main website पे जो आपके हर page पे add होगा Facebook pixel का और इसके बाद यह सारी activity trace करेगा इसके अंदर आपका भी conversion campaign यह conversion event code add नहीं है यह normally एक page view के लिए है और इसके अंदर क्या होगा कि जब आपको यह code मिलेग तो सबसे पहले आप इसको copy कर लें पूरे code को और एक notepad पे paste कर लें क्योंकि आपको इसके अंदर ही जो आपकी pixel ID है वो मिलेगी जैसे कि आप यहाँ पर dark में देख रहोंगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो यह pixel ID इनने example देया है तो इसी जगह पर आपकी pixel ID होगी तो यह पूरा आप copy कर लें क्योंकि आप इसको save कर लें कहीं पर अगर आपका कोई गलती हो जाती तो आप इसको अब आद में use भी कर सकते हैं तो क्योंकि यह बाद बार मिलता नहीं आपको इसको एक बर आपने कर लिया तो फिर आपको मुश्किल होगी ढूंडने में तो इससे बड़ी ह को यूज कर पाएंगे कोई और पिक्सल को यूज नहीं कर सकते हैं फिर आपको क्या करना है जब आपका pixel एक बार जन्रेट हो गया तो आपने ये code जब आपने एक जगा पे पेस्ट कर लिया तो आपको यही जो पिक्सल आइडी है यह आपको ढूंडनी है और इस वीडियो यहां पर भी ढूंड सकते हैं और उपर कॉर्णर पर जहां आप देख रहे हैं कि add account का जो name है उसके नीचे pixel id तो आप यहां पर भी ढूंड सकते हैं कई बार नहीं होता कई बार वह आपको create add दिखाएगा create pixel ही दिखाएगा तो आपको वहां पर जो आपने code copy कर रहा है वहां पर ढूंड सकते हैं तो फिर आपको जाना है अपने wordpress पे और wordpress पे जाके आपको जाना है plugins पे और plugins पर जब आप जाएंगे तो वहां पर आपको पूछेगा add new plugin प्लग इन पर क्लिक कीजिए उसके बाद आप अप क्लिक कर देंगे add new plugin पर तो वह आपको वहां पर लिखना है search plugin पर आपको लिखना है facebook pixel आपको कुछ भी नहीं लिखना और आपको कोई मतलब issues नी आएंगे ज्यादा पहले मैं facebook pixel यह था इसको भी यूज करता था बट अब इनने बहुत ज्यादा paid version की side force करने लग गये हैं इसमें आपको conversion इनके options तो उसे कम कर दिये हैं आपको जायता तरह बोल रहें कि भाई paid low paid low paid low और जायता लोग क्या करते हैं insert header and footer करके एक plugin आता है उसको use करते हैं और उसको क्या करते हैं कि आपका यह main code है वो पूरा copy करके वहाँ पर header पर जाके paste कर देते हैं और यह work करता है यह कोई गल चीज नहीं मैंने बता रहा है कि गल चीज है बट यह बहुत hard method है hard method in the sense कि आपको फिर जो आपका event code है जो आप event code conversion code होते हैं जैसे कि आपने conversion code अपना customized बनाया जब आपका campaign चलाना चाहते है तो वहाँ बोलेगा आपको कि आपको पहले conversion जो event code है वो आपको अपनी website के उस page पे लगाना पड़ेगा जिस page को आप track करना चाहते हो उस conversion से लिए जैसे add to card है तो add to card का event code होगा तो आपको add to card क page पर जाके paste करना होगा तो वह सब सीजे बहुत जाद ही मतलब manually हो जाती है तो वह सब सीजे आपको नहीं करनी है जो तरीका मैं बताऊंगा सिर्फ उसे follow करें और आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगी वहना पहले आपको आप देखेंगे यहां पर यह सब purchase, lead, complete registration, इतने सा comment section है यह आपके लिए, कभी भी दिक्कत हो, आप message करी सकते हैं और वैसे भी Facebook या Instagram पर आप मुझे follow करते रहें वहाँ पर पूस सकते हैं, तो आपको यह install करने के बाद यह आपको नीचे जाएंगे आप, हाँ इसको activate भी कर लेना, activate का भी पूचे कर लेंगे तो नीचे कर देख रहे होंगे, यहां दिखा रहा है कि add your Facebook pixel ID, तो Facebook pixel ID आपको जो यहां number आप देख रहे हैं, वो इसी, यह number add है, आपको मैंने पहली बताया था, कि यहां से आप copy कर सकते हैं, और कभी कर यह चीज आती नहीं है, जब आप नया बनाते हैं, तो क्योंकि टाइम लेता है या generator में, तो आपने जो code copy करा है, जो मैंने आपको main code बोला था, कि आपने जो manual पर जाके main code copy करा होगा, वहां से उस code को निकाल ले, जैसे इसमें तिखा रहे हैं, वहां से उसे copy करें, और यहां पर जाके simply paste कर दें, या तो आपका ऐसा आगया है paste, तो यहां से copy करें, पू पली नीचे जाना है, और नीचे जाके आपको activate plugin generate setting पे click करके, save setting करके, आपका plugin activate, अब आपको अगर check करना है, कि भाई, मेरा plugin activate है की नहीं, और काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो आपको एक, आप अपनी browser में, अगर आप Google Chrome यूज करते हैं, तो एक आपका extension आता है, जि Google पर सर्च करने, Facebook Pixel Helper, और आपको first link मिलेगा जाके आप इसको add करने, ये एक normal सा आपका extension add हो जाएगा, जब भी आप किसी website पर जाएगे, तो ये आपको directly बता देगा कि कितने वहाँ पे pixel add है, कौन से कौन से pixel उस page पे activate है, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप करने की जड़तनी, अगर आप मेरे step को follow करेंगे, तो आपने जब ये pixel your site जब आपने link कर लिया, इसमें जब आपने main code, main ID जो pixel की link कर लिया, उसके बाद आपको जाना है, यहाँ पे आपको tap दिख रहा होगा, events का, events का जाके आपको यहाँ पे इतना बड़ा blue सा बटन purchase का, तो यहाँ पे आप जाईए, अपने purchase का, जैसे की website आपकी link है, जो www.akashsing.com slash purchase, जैसे ये एक link है, जो मेरे purchase की link है, उसको मैंने यहाँ डाल दिया, और उसके बाद मैंने यहाँ से select करा, purchase, और उसके बाद मैंने value दे दी, जैसे $1 जो भी dollar में दे दी, या किसी euro में द आपने यहाँ add to add पे click करा, और मैं add करूंगा न क्योंकि मेरे client की website है, तो मैं पंगा नहीं चाहता, तो आपका यहाँ पे वो आ जाएगा जो आपका event code आपने जो add करा है, जो आपका conversion pixel है, यहाँ पे ऐसे बन जाएंगे, आप देख रहोगे lead, booking initiated, payment initiated, contact initiated, यह तो मैंने 4 lead, चार event code मैंने link कर रखे हैं, और उसके बाद आपको activate भी करना पड़ेगा पहले इसको, तो आप यहाँ पे click करके activate और save setting करके, तो आपका ऐसे हो गया conversion pixel add, उसके बाद आप conversion campaign easily run कर पाएंगे, जो भी आपको conversion track करना है, वो आप track कर पाएंगे, और उसके लिए आप एक conversion campaign भ पाले होते हैं, उनके लिए बहुत easy होता है, क्योंकि उनका add to cart होता है, उनका purchase पहले से होता है, उनकी नॉर्मल सी चेक आउट यह सब तो होता ही होते है, तो उनको easily मिल जाता है, बट अगर आपका कोई lead generation campaign है, जैसे आपको lead generate करनी है, और आपको vote trace करना है, और उसके lead generate हो रही है, बट आपको जो आपको पता नहीं के ऐसे करेंगे, तो आप एक काम करें, कभी भी आप कोई भी page जो, आप कोई भी track करना चाहते हैं, कोई भी चीज को, अपने conversion को, conversion का मतलब यह नहीं कि सिरक conversion purchase ही होता है, आप किसी भी चीज को conversion में मान सकते हैं, जैसे आपक lead generation हो गई, contact आपको customer ने contact करा तो वो हो गया, यह आपका purchase हो गया, तो किसी को भी conversion मान सकते हैं, जो भी action आप चाहते हैं, track करना customer की साइड से, उसे conversion मान सकते हैं, तो क्या करना है आपको, जब भी आप कोई जैसे किसी ने अपनी information डाली और उसके बाद submit पे click करा, तो कई ब पे जब conversion event code add करेंगे, तो आपका, जब कोई client इस page पे आएगा, तो वो भी conversion में आएगा, जब उस पे कोई submit करेगा, वो भी conversion में आएगा, तो आप धंग से समझ नहीं पाएंगा, तो इसलिए हमेशा आपने conversion campaign या conversion event code को link करने के लिए, आप हमेशा वो करें, कि जब आपक आपके client ने submit पे click करा, तो आप एक new page बनाएं, उसके लिए thank you page जिसको हम बोलते हैं, आप एक new thank you page बनाएं और उसमें जाके event code add करें, simply आपको क्या करना है, उसका URL आपको copy करना है, यहीं पे आपको add new event पे जाके URL पेस करना है, और आपको कोई भी event purchase मानलो, उसे lead मानलो, वो add करके आपको एक event code बना लिए, तो यही simple चीज है guys, इतना simple काम है, हमेशा new page बनाएं, landing page एक new बनाएं, उसके लिए thank you page एक new बनाएं हमेशा, कि आप वहाँ पे add करें, वरना आप same page पे करेंगे, तो same पे लोग आएंगे जिनने information भी नहीं पुट करी, वो भी count हो जाए इससे ज़्यादा कोई इसके पीछे math नहीं है, कोई science नहीं है, बहुत easy चीज है, अगर आपको अभी भी समझ नहीं आया है, तो भाई comment section पूरा खुला पड़ा है, आप मज़े से type करें, मज़े से पूछें, अगर आपको और information चाहिए, deeply information जाननी है, तो आप मुझे facebook पे contact कर सकते हैं, Instagram पे भी contact कर सकते हैं, और follow करें मुझे सारे social media पे, और guys, अगर आपको ऐसी वीडियो continuously चाहिए, आप चाहते हैं कि और वीडियो बनाओ, क्यूंकि मैं plan कर रहा हूँ, पूरी एक series बनाने के लिए, इसके अंदर आपको conversion campaign के बार में बता हूँ, अपने clients के campaign आ आपको run करते हैं, दिखाओं कि मैं कैसे करता हूँ, तो आप भी सीख सकें, जो लोग Facebook marketing से कुछ earning करना चाहते हैं, मैं वो सब चीज पर भी बना सकता हूँ, वीडियो बट इसके लिए आपको मुझे support करना पड़ेगा, और support कैसे करें कि मेरी वीडियो को share करें, आपके friends हो जो जानना चाहते होंगे Facebook marketing के बार में, तो share करें guys, मुझे पता है, एक ना एक तो friend आपका निकलेगा है, जो हमारे चैनल की इस वीडियो से कुछ help मिलेगी उसको, share करें, like करें, और comment करें, और subscribe करना ना भूलें guys, subscribe करने के बाद आपको एक bell icon दिखेगा, उसे भी click करके notification on करें, क्योंकि Facebook का आज कर लिए चल रहा है, कि वो notification हर बंदे को नहीं बेचता है, जो जिसने उस bell icon को click कर रखा है, उसी के बाद notification जाएगी, और मैं नहीं चाहता कि आप लोग मेरी video मिस करें, तो guys, please subscribe कर लेना, like कर देना, share करना जरूर, और अब आप से मुलाकाद हो दो क अगली video में और कुछ भी जानना हो, तो please comment करें, बाबाई